Hello everybody, welcome to all of you at YouTube channel New Era Maths Classes. इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे calculus B A B S C first year unit third. तो जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। एंड जल्दी ही हम सेकंड सेमेस्टर के कोर्स लॉन्च कर रहे हैं New Era Maths mobile application पर। तो जो भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड है New Era Maths mobile application Play Store या गिवन लिंक से आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं और आपको वीडियो भी मिल जाएगा जैसे ही कोर्स लॉन्च होंगे नेक्स्ट टू या थ्री डेज में, तो आपको वीडियो भी मिल जाएगा। सो जो भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड हैं कंप्लीट सिलेबस करने के लिए वो वहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं और अपना कोर्स कंप्लीट कर सकते हैं विद मी। चलिए जी, नेक्स्ट हम देखते हैं कि क्वेश्चन क्या कहता है। Trace the curve x equal to a theta plus sine theta and y equal to a one plus cos theta. आपको ये कर्व ट्रेस करना है और कर्व ट्रेस करना है तो सबसे पहले आप देखिए कि इसकी नेचर क्या है। ये पोलर फॉर्म में हमें गिवन है, ठीक है। तो पोलर फॉर्म के जो रूल्स होते हैं कर्व ट्रेसिंग के वो डिफरेंट होते हैं, कार्टेशियन फॉर्म के डिफरेंट होते हैं। और ये मैं आपको कर्व ट्रेसिंग, अ, जो है वो अच्छे से करवा भी चुकी हूँ, और कैसे आपको इसमें जो, you know इसको डिफाइन करना है, कैसे इसको, अ, ट्रेस करना है, उसके लिए देखिए सबसे पहला जो पॉइंट होता है this is symmetry. सबसे पहले आप चेक करो कि जो कर्व है वो सिमेट्री अबाउट एक्स एक्सिस है, सिमेट्री अबाउट वाई एक्सिस है। तो in the polar form, polar form में हम कैसे चेक करते हैं, आप थीटा को चेंज करोगे माइनस थीटा से। अब देखो एक्स की और वाई की वैल्यू दोनों में से कौन सी वैल्यू, अ, माइनस में चली जाती है, I mean x minus x में चेंज हो जाए, वाई माइनस वाई में चेंज हो जाए, तो वहाँ से हमें पता चलेगा। जैसे मैं एक्स को माइनस थीटा पुट करती हूँ, x is equal to a into minus theta, sine of minus theta क्या होता है, माइनस साइन थीटा, यहाँ से कॉमन ले सकते हैं, so theta plus sine theta, और इसको आप लिखोगे माइनस एक्स, तो एक्स की वैल्यू यानी एक्स चेंज हो गया माइनस एक्स में, कब, जब थीटा को माइनस थीटा पुट किया। वाई को चेक कर लेते हैं, y is equal to a into one plus cos of minus theta, and you know cos of minus theta is cos theta, so ये वैल्यू एज इट इज रहेगी, यानी कि y जो है वो y के इक्वल आ रहा है, चेंज नहीं हो रही value, right. Uh, so as theta, uh, change to minus theta, x changes into, x changes to minus x, but y remains same. Y की वैल्यू चेंज नहीं होती है, x की वैल्यू चेंज हो रही है, तो किसके अबाउट ये जो जिसकी वैल्यू चेंज नहीं होती है उसके अबाउट हमारा सिमेट्री होगा। So curve Curve symmetry about y axis. Symmetry समझते हो, y axis. Okay, इतना ही y axis से राइट में और इतना ही कर्व y axis से लेफ्ट में होगा। सेकेंड पॉइंट हमें चेक करना होता है ओरिजिन, क्या कर्व ओरिजिन से पास कर रहा है और ओरिजिन से पास करता है नहीं करता है, इसके लिए हमें क्या चेक करना होता है कि x और y की वैल्यू अगर ज़ीरो आ जाती है तो वो कर्व ओरिजिन से पास करता है। ओके, तो थीटा की को-, आप कोई भी वैल्यू देख सकते हो, किस वैल्यू थीटा की कॉमन वैल्यू पर x और y zero आते हैं। अगर मैं थीटा को ज़ीरो लेती हूँ तो यहाँ पर x zero हो जाता है, लेकिन y क्या आ रहा है, cos zero one, y आ रहा है टू ए, तो ओरिजिन से पास नहीं करेगा, है ना। अगर आप यहाँ पर देखिए cos, अगर मैं पाई लेती हूँ, cos पाई क्या होता है माइनस वन, तो y zero हो गया, वन माइनस वन जीरो, और यहाँ पर आप पुट करोगे तो यहाँ पर a into पाई आ जाएगा, साइन पाई जीरो होता है। तो यहाँ पर थीटा की कोई ऐसी वैल्यू एग्जिस्ट नहीं करती जिससे x और y दोनों कॉम-, अ, एक साथ जीरो आ जाए, यानी no, uh, common value of theta origin से पास नहीं करेगा। So there is no value, common value लिख सकते हो क्योंकि हम दोनों में यूज कर रहे हैं ना, वही value, common value of theta for which x and y both are zero, therefore curve doesn't pass through the origin, pass through origin. Okay, point of intersection, intersection x axis को y axis को कहाँ पर मीट करता है ये हम यहाँ पर चेक करेंगे। और पोलर फॉर्म में आपको पता है कि, अ, जो एक्स एक्सिस होता है उसको हम इनिशियल लाइन कहते हैं, वाई एक्सिस होता है उसको वर्टिकल लाइन कहते हैं। Okay, so point of intersection आप विद एक्सिस भी लिख सकते हो, विद एक्सिस। अब यहाँ पर हम ये चेक करेंगे कि जो कर्व अगर एक्स एक्सिस को मीट करता है तो वाई जीरो होता है। If curve meets x axis implies that y equal to 0, तो y को 0 पुट करो, यहाँ से वैल्यू निकाल लीजिए थीटा की, 0 is equal to a into 1 plus cos theta.
ओके, सो आप थीटा की वैल्यू निकालिएगा तो किस वैल्यू पर थीटा जो हम वाई वैल्यू हमारी जीरो बनेगी, आप सीधा ये भी देख सकते हो, अ, कि अगर, अ, थीटा को मैं पाई ले लेती हूँ यहाँ से तो cos pi is a minus one, है ना। तो यहाँ से आप बता सकते हो थीटा या तो पाई पुट करो या माइनस पाई, क्यों? क्योंकि cos of minus pi is equal to cos pi लिख सकते हैं आप, या फिर आप यहाँ से ही फाइंड आउट कर सकते हो। अ, one plus cos theta is equal to zero, cos theta equal to minus one, and so theta is equal to pi और माइनस पाई। दोनों ही केसेस में, अ, जो थीटा है वो यहाँ पर कॉस थीटा की वैल्यू माइनस वन रहती है, इसलिए ये एक्स एक्सिस को कहाँ पर मीट करता है, वाई जीरो आने का मतलब है कि जो पॉइंट आपने फाइंड आउट की, थीटा की जो वैल्यू आपने फाइंड आउट की, आप एक्स एक्सिस में पुट, एक्स की वैल्यू में पुट कीजिए, x is equal to a theta plus sine theta. Therefore, अ, आप थीटा की वैल्यू पाई पुट करते हो, at theta is equal to pi, x की वैल्यू निकाल लो, थीटा को पाई मैंने लिया, साइन पाई जीरो होता है, ए पाई, और at theta is equal to minus pi, minus pi अगर लोगे तो साइन पाई फिर से जीरो, यहाँ से आ जाएगा माइनस एक्स की value minus a pi. Clear? तो पॉइंट इंटरसेक्शन के जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट है वो हमें क्या मिले, points are, first is a pi y zero abscissa ordinate, next abscissa minus a pi and y zero. Okay, तो ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आ जाता है विद द एक्स एक्सिस। अब वाई एक्सिस के लिए निकाल सकते हो आप, it meets y axis, meets y axis, अगर वाई एक्सिस को मीट करेगा तो एक्स क्या होगा, जीरो होगा। एक्स को जीरो लेकर चलो, a into theta plus sine theta is equal to zero. तो थीटा को जब आप जीरो पुट करोगे तभी दोनों साइड्स इक्वल आएँगी, है ना। यहाँ पर जरूरी नहीं है कि इक्वेशन को सॉल्व करें हमें वैल्यू मिल जाएगी, थोड़ा सा आपको ऑब्जर्व भी करना होगा। जैसे आप थीटा को जीरो पुट करोगे left hand side equal to right hand side हो जाती है, है ना। सो यहाँ से हमारी थीटा की वैल्यू आ जाएगी जीरो। तो वाई एक्सिस को जब ये मीट करेगा, ये जो पॉइंट्स है, पॉइंट्स, अ, ये आए हैं एट एक्स एक्सिस, यानी कि जब कर्व एट एक्स, एक्स एक्सिस को मीट कर रहा है, और ये जो पॉइंट आएगा ये आएगा वाई, क्योंकि यहाँ पर एक्स जीरो लिया हमने। अ, implies that curve meets y axis एट थीटा को आपने ज़ीरो, सॉरी क्या लिया है, एक्स को ज़ीरो लिया तो y की वैल्यू निकालिए पहले इस पे, थीटा को ज़ीरो पुट करो, therefore y is equal to a into one plus cos zero, और cos zero कितना होता है वन, तो y की वैल्यू कितनी आ गई टू ए, तो ये y axis को मीट करेगा ज़ीरो टू ए पॉइंट पर। क्लियर that? तो इसको यहाँ पर हम ट्रेस कर लेते हैं साथ साथ, और फिर हमें इसको रफ करना पड़ेगा। सो अगर हम देखें एक्स एक्सिस को जो मीट कर रहा है ए पाई ज़ीरो, ये हमारा पॉइंट हो जाएगा a pi zero and this is minus a pi zero. Y axis को कहाँ पर मीट करता है ज़ीरो टू ए, ये हम ए ले लेते हैं, this point is zero to a, right. So ये, uh, इंटरसेक्टिंग पॉइंट हमें मिल जाते हैं। इसके बाद आप रीजन चेक कर सकते हो, रीजन एरिया, एरिया क्या रहेगा। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि कॉस थीटा की जो मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू होती है, as cos theta lies between minus one to one, तो कॉस थीटा जब आपने माइनस वन लिया तो y की वैल्यू जीरो, यहाँ पर ज़ीरो आएगी, और अब आपने कॉस, अ, थीटा को वन लिया तो y की वैल्यू मैक्सिमम टू है। Therefore y lies between zero to two a. Okay, जब थीटा कॉस, क्योंकि कॉस थीटा की वैल्यू लाई करती है जीरो से वन के बीच में, क्योंकि सिमेट्रिकल अबाउट वाई एक्सिस है, इसलिए हम केवल वाई की वैल्यू चेक करेंगे। मीन्स जो कर्व हमारा इस पॉइंट से इस पॉइंट के बीच में ही रहने वाला है। ओके, अब देखिए कर्व की ब्रांच यहाँ से चलेगी, इसको भी मीट करेगी और फिर इसको भी मीट करेगी, है ना। तो हमारे पास कुछ इस तरह से बन जाएगा दिस, ये। ओके, तो रीजन हमें पता चल गया यहाँ से। Next thing is special point. Next point हम डिस्कस करेंगे special point. Fifth point is, uh, शायद फोर पॉइंट हमने डिस्कस किए थे, uh, फिफ्थ पॉइंट है ये स्पेशल पॉइंट। एसिम्प्टोट भी आप यहाँ पर, अ, निकाल सकते हैं। एसिम्प्टोट जैसे हम पोलर फॉर्म में फोर्थ चैप्टर में डिटेल से पढ़ चुके हैं, तो एसिम्प्टोट भी आप देख सकते हैं कि एग्जिस्ट करता है कि नहीं करता है, और करता है तो हम कैसे निकालेंगे, पोलर फॉर्म में हम पढ़ चुके हैं। ओके, तो स्पेशल पॉइंट का क्या मतलब होता है कि वो हम फाइंड आउट करते हैं कर्व ट्रेसिंग के लिए। कर्व ट्रेसिंग के लिए अभी देखो मैंने यहाँ पर आपको बता दिया कि ये इस पॉइंट से मीट किया। अब ये, ये जो इस पॉइंट से मीट कर रहा है, अगर हमने प्रैक्टिस की हुई है तो हमें पता चल जाएगा भी ऐसे हमें इस, जो है वो, अ, इसको मीट करना है। लेकिन अगर मैं इसको ऐसे भी तो मीट कर सकती हूँ ना, कि मैंने इसको ऐसे मीट किया, फिर इसको ऐसे मीट कर दिया। ओके, तो इसकी शेप क्या आएगी, ये इस पॉइंट को अगर मीट कर रहा है तो किस शेप में मीट करेगा, इसके लिए हम स्पेशल पॉइंट निकालते हैं। एक बार के लिए मैं इसको रफ कर रही हूँ और स्पेशल पॉइंट फाइंड आउट करके फिर हम देखेंगे कि हमें शेप को कैसे बताना है कि ये यहाँ पर कर्व क्या शेप लेने वाला है। स्पेशल पॉइंट निकालना क्या होता है आपको, सबसे पहले d y by d x निकालिए, यानी कि टेंजेंट, अ, फाइंड आउट करेंगे हम d y by d x, क्योंकि आपके पास पैरामीट्रिक फॉर्म में इक्वेशन है। सो पहले d x by d theta find out करते हैं। D x by with respect to theta differentiation करोगे, वन प्लस कॉस थीटा, यहाँ से सॉल्व करिएगा d y by d theta, d y by d theta is equal to, uh, a into minus sine theta, one का differentiation zero. So d y by d x की वैल्यू कैसे निकालेंगे, d y by d theta divide by d x by d theta. So dy by d theta is a minus a sin theta divided by a into 1 plus cos theta. A से cancel. This is minus sin theta divided by 1 plus cos theta. इसको आप सिंप्लीफाई कर सकते हो। sin theta को मैंने लिखा 2 into sin theta by 2 into cos theta by 2, और 1 plus cos theta को हमने लिख दिया 2 cos square theta by 2. 2 से 2 कैंसिल, एक cos एक cos cancel, this is minus tangent theta by 2. Okay, therefore dy by dx equal to 0, यानी टेंजेंट अगर मैं फाइंड आउट करती हूँ तो पैरेलल टू एक्स एक्सिस आ रहा है, पैरेलल टू वाई एक्सिस आ रहा है, तो उसके लिए हम dy by dx को 0 पुट करते हैं। यहाँ से हम पॉइंट्स भी फाइंड आउट कर सकते हैं, यानी tangent theta by 2 is equal to 0, means theta is equal, theta by 2 is equal to 0, because tangent 0 0 पर होता है ना। सो थीटा की वैल्यू आ गई हमारे पास 0। ओके, सो थीटा हमें यहाँ से 0 मिल जाता है। Uh, therefore tangent is parallel to x axis, that is tangent parallel to x axis, because हमने dy by dx को यहाँ पर 0 लिया है, where dy by dx को 0 लिया तो हम टेंजेंट निकाल ले पैरेलल टू एक्स एक्सिस, जहां पर थीटा की वैल्यू हमें मिलती है 0। ओके, तो थीटा की वैल्यू अगर हमें 0 मिल रही है तो आप एक्स और वाई की वैल्यू निकाल सकते हो, which gives x is equal to, अगर मैंने 0 पुट किया तो एक्स मुझे 0 मिल रहा है और वाई क्या मिल रहा है, अगर 0 पुट करोगे यहाँ पर 2a, means Zero to A point पर parallel to x axis tangent हमें मिल गया। देखिए d y by d x equal to zero put करने का मोटिव क्या होता है हमारा, कि हम parallel to x axis find out कर रहे हैं। जैसे आपने d y by d x को जीरो पुट किया, आपको थीटा की वैल्यू मिल गई, आप एक्स और वाई की वैल्यू निकाल सकते हो, यानी किस पॉइंट पर पैरेलल टू एक्स एक्सिस मिला, ए टू ए पॉइंट पर। तो हमें यहाँ से पता चल गया कि ये हमारा टेंजेंट बनेगा, तो इसको मीट करते हुए कर्व निकलेगा। सो इस पॉइंट पर हमें मिल गया parallel to x axis tangent. ये पॉइंट क्या है, zero to A, this point यहाँ पर लिख रही हूँ मैं इसको, जीरो टू ए पॉइंट पर पैरेलल टू एक्स एक्सिस हमें टेंजेंट मिल जाता है। ओके, इसी तरीके से आप निकाल सकते हो पैरेलल टू, अ, वाई एक्सिस, यानी कि अगर आप d y by d x को प्लस माइनस इन्फिनिटी लेते हो तो आप parallel to y axis tangent निकालते हो। ठीक है, यहाँ पर पुट करिए minus tangent theta by two is equal to plus minus infinity. Okay, implies that both side minus apply कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, tangent theta by two is equal to minus plus infinity. Tangent theta by two किस पर होती है इन्फिनिटी, थीटा बाय टू की वैल्यू आ जाएगी, यहाँ से थीटा की वैल्यू नहीं आएगी, थीटा बाय टू की वैल्यू आएगी। Okay, this is minus plus pi by two, two से two cancel, theta is equal to minus plus pi. Okay, अब थीटा प्लस माइनस पाई पर वैल्यू निकाल लो। At theta is equal to pi, x is equal to, आपने पाई पुट किया तो एक्स आया ए पाई, वाई पाई पुट करोगे तो वाई आएगा जीरो, कॉस पाई जीरो होता है ना। And at x equal to minus pi, sorry theta, theta equal to minus pi, x की वैल्यू आ जाएगी, माइनस पाई लिया तो माइनस ए पाई, और एंड थीटा को माइनस पाई पुट करोगे तो cos of minus pi is a cos pi, cos pi minus one and y is equal to आ जाएगा जीरो। तो पैरेलल टू वाई एक्सिस हमें कौन से पॉइंट पर मिला, जहां पर ए एक्स की वैल्यू है ए पाई, वाई है जीरो, मतलब यहाँ पर इस पॉइंट पर parallel to y axis tangent जाएगा, तो कर्व इस पॉइंट पर इस लाइन को मीट करते हुए निकलेगा। ओके, सेम तरीके से इस पॉइंट पर हमें मिल रहा है पैरेलल टू वाई एक्सिस। तो ये मुझे रीजन मिल गया, इसके बीच में ये हमारा जो कर्व होगा, अब शेप क्या लेने वाला है वो चीज़ हम देख लेते हैं। नेक्स्ट थिंग is, अ, हमें यहाँ पर पॉइंट्स मिल जाते हैं, हेयर ए पाई जीरो और यहाँ से मिल गया minus a pi zero. Alright, अब आप देखोगे कि कर्व की जो शेप है वो कनकेव डाउनवर्ड है, कनकेव अपवर्ड है। उसके लिए हमें निकालना होता है second order differentiation, d square y by d x square. D y by d x की वैल्यू हमने यहाँ पर फाइंड आउट की थी, है ना, minus tan theta by two आया था। अगेन डिफ्रेंशिएट कर दो, तो पहले आप इसका डिफ्रेंशिएशन करोगे with respect to theta, okay, then यहाँ से आप थीटा का डिफ्रेंशिएशन करिए, d theta by, क्योंकि विद रिस्पेक्ट टू एक्स हम कर रहे हैं तो पहले विद रिस्पेक्ट टू थीटा किया, फिर थीटा का विद रिस्पेक्ट टू एक्स हो जाएगा, इनटू एंगल का किया तो one by two. Clear? Theta का differentiation d theta by d x और डिवाइड में, अ, टू रहेगा क्योंकि थीटा बाय टू हमारे पास है। Okay, d x by d theta is this value, है ना, इसका रेसिप्रोकल यहाँ पुट कर दो, minus one by two secant square theta by two divide by a into one plus cos theta और a into one plus cos theta two cos square theta by two. So ये value minus one by four a into secant four theta by two, और यहाँ पर जो ए हमें गिवन है स्टार्टिंग में जब आप देखिएगा तो ए की वैल्यू हमें यहाँ पर पॉजिटिव लेकर चलना है क्योंकि पॉजिटिव डायरेक्शन ए की जो वैल्यू है ग्रेटर देन जीरो। तो जब आप देखिएगा यहाँ पर d square y by d x square, this is always less than zero because ये इवन पावर हो गई तो ये नंबर अगर नेगेटिव भी आता है तो भी पॉजिटिव मिलेगा हमें, है ना। और यहाँ से अगर आप देखोगे तो ये नंबर पॉजिटिव और इसका नेगेटिव करोगे तो less than zero for all values of theta. तो यहाँ से आप बता सकते हो कि d square x y by d x square second और डिफरेंशिएशन अगर नेगेटिव आता है, therefore d y by d x square less than zero implies that curve is concave downward. Okay, curve is concave downward, right? तो ये चीज इसलिए डिस्कस करनी होती है, अगर ये ग्रेटर देन जीरो आता तो कनकेव अपवर्ड आ जाता। हमें अब यहाँ से देखना है कि देखिए इसको टच करते हुए निकलेगा कर्व, यहाँ से इसको टच करते हुए निकलेगा, ऐसे टच करते हुए निकला, मीट कर दीजिए इसको। सेम तरीके से यहाँ से इसको टच करते हुए, क्योंकि टेंजेंट है ना इस पॉइंट पर, इसलिए दिस। तो ये हमारा कंप्लीट हो गया कर्व ट्रेसिंग। थीटा की वैल्यू बता सकते हो, ये पॉइंट है ए पाई जीरो, यहाँ पर थीटा कितना है, देखिए यहाँ पर थीटा है जीरो, यहाँ पर थीटा है पाई, क्योंकि आपको पता है कि जब हम पोलर फॉर्म यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं तो ये जो ओरिजिन होता है पोलर फॉर्म में इसको पोल बोला जाता है, ठीक है। अगर आप ये पॉइंट ले रहे हो यहाँ पर पी ऑफ आर थीटा, इसके कोऑर्डिनेट होते हैं, ये जो line O P is the radius vector whose length is r and this makes angle theta with the initial line with the polar axis जिसको हम कहते हैं, राइट। तो यहाँ से जो थीटा एंगल होता है इसको मेजर कैसे करेंगे, अब यहाँ ये हमारा पोल है, ये लाइन है, ये लाइन यहाँ से इसी के साथ एंगल जीरो बनाएगी, लेकिन यहाँ पर आ जाते हैं Okay, तो यहाँ पर आप देखिएगा तो ये एंगल हमारा कितना बन रहा है, पाई। क्यों? क्योंकि ह-, ये हमें पोलर एक्सिस दी गई है और यहाँ से अगर मैं ये लाइन लेती हूँ तो इसके साथ ये पाई एंगल बनाती है। ओके, इसका कोऑर्डिनेट ये यहाँ पर आ गया कोऑर्डिनेट। इसी कोऑर्डिनेट पे बात करेंगे तो ये यहाँ पर इसी कोऑर्डिनेट पर थीटा हमारा जीरो होगा। अगर इस पॉइंट की बात करेंगे तो थीटा यहाँ पर है माइनस पाई, क्योंकि रेडियस वेक्टर, अ, जो बनेगा उसकी डायरेक्शन ऑपोजिट है पोलर एक्सिस से, है ना, तो ये माइनस पाई में चेंज है। थीटा क्या होता है, pi by two, theta is equal to pi by two, क्योंकि इसकी जो, अ, पॉइंट का यहाँ पे देखोगे आप, ये लाइन पोलर एक्सिस के साथ पाई बाय टू एंगल बनाती है। ओके, सो इस तरीके से आपको इसको ट्रेस करना है। और curve tracing is the important topic, important chapter, क्योंकि इसका यूज़ भी किया जाता है रेक्ट-, रेक्टिफिकेशन, क्वाड्रेचर, हर जगह पर इसका आगे यूज़ होगा, राइट। तो इसको अच्छे से तैयार करोगे आप। और, uh, for the complete courses for BA, BSc first year, second year, final year, you can download New Era Maths mobile application. Next question is connect this integration with this integration. अब देखिए यहाँ पर साइन की पावर m है, कॉस की पावर n, और यहाँ पर sine raised to power m minus two, cos की पावर n dx। अ, ये क्वेश्चन रिडक्शन फॉर्मूला से लिया गया है, समझ गए हो, ठीक है। तो इसको हमें कनेक्ट कैसे करना होता है, अ, हम यहाँ पर, अ, आपको बहुत सारे, अ, यहाँ पर रूल्स गिवन होंगे बुक में जब आपने पढ़ा होगा, तो हमें यहाँ पर लेकर चलना है P is equal to sine raise to power m minus two plus one. M minus two कौन सी, जो जिस दोनों इंटीग्रेशन को आप कनेक्ट कर रहे हो उसमें से साइन की छोटी पावर स्मॉलर कौन है, एम माइनस टू। तो एम माइनस टू हमने लिया और इसमें एक ऐड कर दिया हमने। ये पी की वैल्यू हमें जो लेनी होती है किस तरह से लेनी होती है, दोनों इंटीग्रेशन में यहाँ पर साइन की पावर देखो जो छोटी वैल्यू उसमें हम लेकर के उसमें एक ऐड कर देंगे, into cos of n power और एन पावर सेम है, तो यहाँ पर आप एन प्लस वन पावर में और इनटू इसका एंगल। ओके, तो ये मेरे पास आ जाएगा पी की value, this is sine m minus one x into cos n plus one into x. इसके बाद हमें क्या करना होता है, differentiation with respect to x, d p by d x निकालेंगे। डिफरेंशिएशन u into we से यहाँ पर सॉल्व करिएगा, sine raise to power m minus one x as it is, cos raise to power n plus one, n plus one into cos of n x, और कॉस का differentiation minus sine x. Okay, plus अब जब एम साइन का करिएगा तो power sine m minus two x और कॉस एक्स बेस का डिफरेंशिएशन और cos of n plus one x as it is, right. This becomes n plus one माइनस, माइनस की टर्म है, साइन की पावर यहाँ पर एम एक्स, एक पावर यहाँ पे, यहाँ पे ऐड करोगे, cos n x plus m minus one sine m minus two x cos raise to power n plus two x, right. अब हमें ब्रेक करना है, किसमें हम चेंज करेंगे, यहाँ पर तो पावर m और m है हमारे पास, ओके। हमें यहाँ से इस टर्म को थोड़ा सा सिंप्लीफाई करना है, यहाँ पर पावर्स को आपको ब्रेक करना है और इस तरीके से ब्रेक करो कि, अ, कॉस की पावर n और साइन की पावर m इस टाइप से हमें मिल जाए। Cos raise to power n plus two को आप लिख सकते हो, यहीं पर लिख रही हूँ मैं, cos raise to power n x into cos square x लिख सकते हैं। और कॉस स्क्वायर एक्स को हमने लिख दिया one minus sine square x, clear that. यहाँ पर आपने ऐड किया था तो यहाँ पर आ गया था cos raise to power n plus two, power में पावर ऐड कर दिया, इसको मैंने लिखा cos raise to power n x into cos square x, add करोगे बेस सेम है, और कॉस स्क्वायर को लिख दिया one minus sine square. So this equal to minus n plus one sine m x cos n x plus m minus one के साथ तो इसका मल्टीप्लाई अलग कर लीजिए और इस टर्म के साथ अलग कर लीजिए, राइट। तो इस वन के साथ करिएगा तो sine raise to power m minus two x cos n x as it is term आ जाएगी, माइनस क्योंकि ये माइनस है यहाँ पर प्लस है, minus m minus one sine raise to power m minus two और टू पावर ऐड करोगे एम आ जाएगा, and cos raise to power n x. ये पावर और ये पावर सेम हो गया, इकट्ठा कर लीजिए टर्म्स को, माइनस कॉमन ले लेती हूँ, ऐड करोगे तो माइनस वन से one cancel, m plus n sine m x cos n x plus m minus one sine m minus two x cos n x, right. So ये वैल्यू हमारे पास है, अ, D P by D x की, पी नहीं D P by D x की वैल्यू, क्योंकि हमने यहाँ पर डिफ्रेंशिएशन किया है, पी की ये वैल्यू है, है ना। आप इंटीग्रेशन कर दीजिए, इंटीग्रेशन करोगे डिफ्रेंशिएशन से integration cancel, P is equal to minus m plus n integration sine raise to power m x cos raise to power n x d x plus m minus one sine raise to power m minus two x cos raise to power n x d x. हमें इस इंटीग्रेशन को कनेक्ट करना है, इसको लेफ्ट हैंड साइड ले आइए और पी को उधर ले जाइए, ठीक है। सो और एम प्लस एन से डिवाइड कर दो, so sine raise to power m x cos raise to power n x d x, यही इसी इंटीग्रेशन को कनेक्ट करना था आपको। और इधर आके ये term minus minus p plus p divide by m plus n, क्योंकि हमें एम प्लस एन से भी डिवाइड करना है throughout, and this is plus m minus one divide by m plus n integration sine of m minus two x into cos raise to power n x d x. Alright, तो इस तरीके से हमें देखना है। P की वैल्यू यहाँ पर आप पुट कर सकते हो। P क्या है, sine raise to power m minus one x cos raise to power n plus one x. Clear था? नेक्स्ट देखिए, ये क्वेश्चन भी रिडक्शन फॉर्मूला चैप्टर से ही लिया गया है, लेकिन यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट हो जाता है, यानी फिफ्थ का एक पार्ट, अ, क्वेश्चन जो थर्ड यूनिट में एक क्वेश्चन का एक पार्ट सेवन चैप्टर से, एट चैप्टर से है ना, रिडक्शन और कर्व ट्रेसिंग, और एक हमारे पास रिडक्शन से बन रहा है, नेक्स्ट रेक्टिफिकेशन से ले लिया जाएगा। ओके, तो find the reduction formula for e raise to power a x sine raise to power n, b x d x. हमें इसका रिडक्शन फॉर्मूला फाइंड आउट करना है, तो इसके लिए आपको, अ, इसका इंटीग्रेशन करना होगा and then by part integrate. Okay, हमें गिवन है e raise to power a x sine raise to power n b x d x. बहुत ही सिंपल है। इसको फर्स्ट पा-, अ, फर्स्ट फंक्शन, इसको सेकंड फंक्शन लीजिए। First function as it is, हमें इसको फर्स्ट क्यों लेना है, क्योंकि हम इसका डिफरेंशिएशन करेंगे, एन की पावर रिडक्ट होंगी, है ना, इसलिए हम इसको फर्स्ट लेकर चलेंगे। E raise to power a x by a minus integration, आप इसका डिफरेंशिएशन कीजिएगा, sine raise to power n minus one x, b x है, एंगल यहाँ पर है b x, alright, angle b x है, uh, so divide by sine raise to power n minus one, differentiation हम कर रहे हैं, इंटू बी, एंगल का डिफरेंशिएशन, और साइन का हो जाएगा cos x, this cos b x, b कहाँ छूट रहा है, cos b x, okay, into first जो सेकंड फंक्शन है इसका इंटीग्रेशन करोगे, e raise to power a x divide by a और इंटू आ जाएगा डी एक्स। ओके, जो कांस्टेंट टर्म है उसको इक-, इकट्ठा कर लीजिए और अगेन डिफरेंशिएशन करेंगे, अ, या फिर इन टर्म्स को इकट्ठा करेंगे, देखते हैं कैसे करना है। यहाँ पर equal to one by a sine raise to power n x, n b x e raise to power a x minus n into b divide by a integration of sine n minus one b x into cos b x e raise to power a x d x. One by a sine n b x, बहुत सारी टर्म्स होने वाली हैं इसके अंदर, अ, और हमें इसको रफ भी करना पड़ेगा बीच में। N b by a integration करो by part, this is the first function, this is the second function. First function as it is sine raise to power n minus one b x cos b x as it is e raise to power a x by a. Okay, next is minus डेरिवेटिव, आप इसका डिफरेंशिएशन करेंगे you into we से, है ना। सो प्रोडक्ट रूल यहाँ पर अप्लाई करो, sine raise to power n minus one b x, cos का differentiation minus sine x, b x, sorry sine b x और into b and then plus n minus one sine raise to power n minus two into, जब साइन का करोगे आप डिफ्रेंशिएशन तो कॉस बी एक्स आएगा, यहाँ पे स्क्वायर कर दे, अ, यहाँ पर आ जाएगा into cos square b x और then इसका integration e raise to power a x by a, ये मल्टीप्लाई में रहेगा पूरे फैक्टर के, पूरे टर्म के। ओके, यहाँ से आप अब इसको सेपरेट कर लीजिए, I mean one by a sine raise to power n b x e raise to power a x, this is minus, और ये ब्रैकेट यहाँ पर कैपिटल ब्रैकेट है तो ये टर्म हमारे पास आ जाएगी n b by a sine raise to power n minus one b x cos b x, minus और minus plus and then again minus, तो ये टर्म फिर से minus. Okay, n b by a की मल्टीप्लाई यहाँ पर कीजिएगा, so n b square by a, ध्यान से देखिएगा अभी, अ, इसके इस टर्म की मल्टीप्लाई हम कर रहे हैं एन बी बाय ए, या तो फिर मैं इसको यहाँ पर लिख देती हूँ एन बी बाय ए और यहाँ से मैंने कर दिया इसको, अ, क्लोज, ठीक है, एन बी बाय ए और यहाँ पर हमने लगा दिया है कैपिटल ब्रैकेट, थोड़ा सा देखिएगा ध्यान से, एन बी बाय ए ये लगा दिया कैपिटल ब्रैकेट। ओके, अब यहाँ से एक कांस्टेंट, ये भी तो पूरे टर्म की मल्टीप्लाई में है, ये टर्म इसके साथ ही मल्टीप्लाई होगी, इसके साथ ही मल्टीप्लाई होगी, तो मैं इकट्ठा कर रही हूँ N B B square by a square integration sine और माइनस और माइनस, ये भी देखिएगा आप, ये प्लस का आ जाएगा, ठीक है, sine n minus one b x sine b x, b को बाहर ले आए थे हम, ठीक है, यहाँ पर बी स्क्वायर हो गया था, into e raise to power a x d x, then ये टर्म आप यहाँ मल्टीप्लाई करो, plus n minus one into n b, और यहाँ से भी बी आना चाहिए था क्या, एन जी हाँ, जो कॉस स्क्वायर बी किया इंटू बी यहाँ से भी आएगा तो बी स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पर भी, divide by a square, constant सारे आ गए हमारे पास, integration of Sine raise to power n minus two b x cos square, cos square को मैंने लिख दिया है one minus sine square b x into है e raise to power a x d x. Okay, अब जो टर्म हमारे पास है, अ, यहाँ से सेपरेट कर लीजिए पहले उसको, उसके बाद देखते हैं। साइन रेज टू पावर, इसको आप इकट्ठा कर लो, एलसीएम ले लेते हैं ए एन बी एक्स और e raise to power a x इसके पास है, इसके पास नहीं है, मिलेगा ना बी एक्स कॉस दिस। जी हाँ, ये हमने नहीं किया multiply, one minute, N b by a sine raise to power cos b x, mistake होने के बहुत चांसेस हैं, इसलिए ध्यान से करना है आपको। E raise to power a x by a, right. तो यहाँ से हमारे पास आ जाएगा N b, N into b by a square, और ए स्क्वायर आप एलसीएम ले लीजिए, ए स्क्वायर मैंने लिया एलसीएम, तो इधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा हमारे पास, अ, a into e raise to power a x, इस टर्म को मैं पहले लिख दे रही हूँ e raise to power a x, ठीक है, minus N b square, N into b और, अ, एक एन इंटू बी, बी ही है, okay, N into b and, uh, cos, ठीक है, e raise to power a x sine raise to power n minus one b x and next is cos b x. ये इन दोनों टर्म्स को हमने यहाँ पर ले लिया ब्रैकेट में, okay, minus n square b square by a square sine raise to power n minus one b x sine b, add कर लीजिए ना, ये आ जाएगा, पावर ऐड करोगे n e raise to power a x d x, okay, and here n into n minus one b square by a square, आप वन के साथ मल्टीप्लाई कर रहे हो तो यहाँ से हमें मिलने वाला है sine raise to power n minus two b x into e raise to power a x d x, okay, and minus n into n minus one b square by a square integration of, यहाँ पर टू पावर, यहाँ पर n minus two sine raise to power n x n b x into e raise to power a x d x. अब देख लीजिएगा, थोड़ी सी मैं आपको यहाँ बता देती हूँ, लेफ्ट हैंड साइड पर हमारे पास ये टर्म चल रही है e raise to power a x sine raise to power n b x, into d x. Okay, sine की पावर एन किस किस के पास है इंटीग्रेशन में? ये तो बिना इंटीग्रेशन के है ना, इसको नहीं छेड़ना हमें। इंटीग्रेशन में एक टर्म तो ये आ गई हमारे पास, एक टर्म ये आ गई, दोनों टर्म्स को उठाइए, उधर शिफ्ट करिए, इंटीग्रेशन कॉमन ले लीजिए और कांस्टेंट सॉल्व हो जाएँगे। ओके, जो राइट हैंड साइड पर रहती है एक टर्म ये रहेगी आपके पास एन माइनस टू, जहाँ पर साइन की पावर है, और ये हमारे पास आ जाएगी जो विदाउट इंटीग्रेशन टर्म हमने सॉल्व किया है। ओके, तो इस टाइप से आपको सॉल्व करना है। अब हमें इन दोनों टर्म्स को उठाना है, लेफ्ट हैंड साइड शिफ्ट करना है, इस इंटीग्रेशन को कॉमन लेना है। So one plus n b square by a square plus n into n minus one b square by a square, इसको आपको सॉल्व करना है। Clear that? So this is the reduction formula for e raised to power x sin raised to power nx n bx dx. Most important है ये, इससे इसमें जो कॉस का भी आता है ना, cos raised to power n bx, वो भी इंपॉर्टेंट है। क्लियर? सो ये क्वेश्चंस, अ, जो हमने किए हैं, अ, रिडक्शन फार्मूला तक ही हम करते हैं। इसके बाद जो होगा, अ, वो हम करेंगे फिर रेक्टिफिकेशन और क्वाड्रेचर एक साथ। सो इनको अच्छे से तैयार करो एंड ऑलमोस्ट सभी यूनिवर्सिटीज़ के एग्जाम कंप्लीट होने वाले हैं। सो सेकंड सेम के लिए आप मेरे साथ, अ, जो कोर्सेज कर सकते हैं New Era Maths mobile application, तो New Era Maths mobile application download कर सकते हैं, ज्वाइन योर कोर्सेज। बाय।